है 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 लोगाइस आज के ब्लॉग में आप सभी का बहुत बहुत स्वाइब है कैसे हो आप सभी लोग है आई हो की आप भी लोग बहुत अच्छे में बढ़ी आउंगे तो मैं भी अच्छी हूं ठीप है काफी सारी शीव मनें भी खाया आप सभी वादी कुछ बची भी यह यह सब्जी मसाला इस इंपल मसाला है तो आपन करके देखें तो यह पैचिंग में चलो को इसे बीठी तो यह सब्जी सिंपल मसाला लग रहा है और यह देखेंगे मैंने दिया हरी इलाइची तो इसको छोटी इलाइची भी बोल देखेंगे तो मैं कि यही हमने यह आठी ले हैं और यह मैंने लिया अजॉन ऑज्वाइन क्या है किह अभी सर्दी आ गहीं है तूंस पराथे बनाके खाना कि यह कौना डालकर पराथे बनाके खाना चाहिए और क्या बुलते हैं इसको सब्ची पे भी डालना चाहिए और खोटे बच्चे के ले भी यूज होता है वो तो आप जानते ही हो ही है खोटे बच्चे को जैसे सर्दी हो जाए तो इसमें यूज करते हैं तो छोटा बच्चा तो है नहीं मेरे गर में क्योंकि इसका रीजन बहुत अच्छा है पानी में उबालके भी पीती हूं मैं कभी-कभी इसका टेस्ट थोड़ा गंदा लगता है तो कभी-कभी पीती हूं पराबर में वाकि हां मतलब इसको सब्जी में डाल लेती हो पराबर थंडी में और जैसे की मैंने आटा गुथा उसमें भी ढाल देती तेकी पराठी बने, रोटी बने, पोडिया बने तो मिल जाए इसका, तो कि इसको खाने से थोड़ा पेट के लिए तो अच्छा है, उसके बाद मैं बोडी भी थोड़ी गरम रहती है, खाने से थंडी में, इसके साब काफी सारे फाइदे हैं, आप जानते ही होंगे, मैं भी ओझा रोड़ा बहुत बता देते, जितना मुझे मालूम हों काहने, यह है काली मिर्च, और आपको तो पता है कि गली मिर्च के बिना मैं चाहे क्या नहीं प्रिपीतीम उच्छीं नहीं लगती मुझे चाहे, और यह काली मिर्च डाल के जब चाहे बना होना,